हेलो दोस्तों, मैं गणपति डेंटल क्लिनिक से डॉक्टर Rohit Sharma. ये वीडियो सीरीज़ डेंटल असिस्टेंट को ट्रेन करने के लिए है या फिर डेंटल टेक्नीशियन इस वीडियोस को देखकर सीख सकते हैं। आज का हमारा टॉपिक है इंपॉर्टेंट टूथ सरफेस टर्म्स, मतलब वो शब्द जो हम डेली बेसिस के ऊपर इस्तेमाल करते हैं, जो कि हमें अपनी बात को कन्वे करने के अंदर मदद देते हैं। तो एक असिस्टेंट को या एक डेंटल टेक्नीशियन को ये सारी टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए। तो आज हम कुछ इस तरीके की टर्म्स को देखेंगे, जैसे mesial, distal, labial, buccal, lingual, incisal, occlusal, disto occlusal, mesio occlusal, mesio occlusal, distal. तो स्टार्ट करते हैं। ये आपके सामने ह्यूमन स्कल रखा हुआ देख रहे हैं। तो जो ये आगे का हिस्सा है उसको हम एंटीरियर कहते हैं और ये जो पीछे का हिस्सा है उसको हम पोस्टीरियर कहते हैं। हमारी जो बात हो रही है फिलहाल वो सिर्फ ऊपर और नीचे की हड्डी की बात हो रही है, मैक्सिला और मैंडिबल, जिसको हमने पीछे वाली वीडियो के अंदर जाना था। यानी जो आगे के जो तीन दांत हैं, चाहे वो ऊपर के हों चाहे वो नीचे के हों, उनको हम कहते हैं एंटीरियर टीथ, और जो लास्ट के जो पांच दांत हैं उनको हम कहते हैं पोस्टीरियर टीथ। अगर मैं ये चौथे नंबर के बारे में बात कर रहा हूं तो मैं इसको पोस्टीरियर टीथ कहूंगा। और अगर मानो मैं नीचे के आगे के दो नंबर के दांत यानी लेटरल इंसाइजर के बारे में बात कर रहा हूं तो मैं एंटीरियर टीथ कहूंगा। फिर आता है Mesial और Distal. Mesial का मतलब जो आगे का हिस्सा है उसको Mesial और जो पीछे का हिस्सा है उसको Distal. Mesial और Distal किसी एक दांत के रेस्पेक्ट में कहा जाता है, यानी अगर हम किसी एक पर्टिकुलर दांत के बारे में बात कर रहे हैं तो उसका एक तरफ का हिस्सा Mesial हो सकता है और एक तरफ का Distal हो सकता है। Mesial और Distal देखने के लिए हमें किसी दांत को टेढ़ा देखना पड़ता है। जैसे ये मैं टेढ़े व्यू के अंदर ये आपको दांत दिख रहे हैं, तो हमारा जो आगे का सरफेस है, ये आगे का दांत इस तरफ है, पीछे के दांत इस तरफ है। और अगर मान लो मैं इस वाले दांत के बारे में बात कर रहा हूं तो जो आगे की तरफ है उसको हम Mesial कहते हैं और जो इसी का पीछे वाला हिस्सा है उसको हम Distal बोलते हैं। यानी या एक एग्जाम्पल में मानो मैं ये दांत बना लेता हूँ, मैं इसमें मानो ये आधा हिस्से में डिवाइड कर लेता हूँ, ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। जो आगे का दांत है मेरा ये ये, ये आगे हो गए और ये पीछे हो गया। तो मान लेते हैं हम इस चौथे नंबर के दांत के बारे में बात कर रहे हैं, तो आगे का सरफेस ये वाला जो सरफेस है ये Mesial हो गया और जो ये पीछे वाला सरफेस है इसको हम Distal कहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट टर्म पे आते हैं।
अगर आपको कुछ पहले वाली वीडियो का याद है तो दांत के पीछे वाले सरफेस में ये जो उबड़ खाबड़ चीज़ें देख रहे हो आप, तो ये रुगे कहते हैं और ये ऊपर वाली हड्डी का है। अब इसके अंदर अगर एंटीरियर दांत, जो आगे के तीन दांत के बारे में हम जो बात कर रहे थे, और उसका होंठ की तरफ जो सरफेस होता है, जिस जिस सरफेस दांत के जिस सरफेस के ऊपर होंठ टकराता है उसको हम Labial कहते हैं, और जिस तरफ पीछे के जिन दांतों के तरफ गाल टकराता है उसको हम बक्कल बोलते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। ये तो ऊपर वाली हड्डी है जो पहले वाली फोटो थी, ये नीचे वाली हड्डी है, जीभ दिख रही है आपको। ठीक है, अब इस वाले सरफेस को सारे पे जहां पे ये तालू है, तालू को पैलेट बोलते हैं, पैलेट, ये तालू है और तालू को पैलेट बोलते हैं। तो यानी तालू की तरफ वाले हिस्से को हम पैलेटल सरफेस बोलेंगे और जीभ को हम लिंगुअल भी बोलते हैं। तो और ये लिंगुअल सरफेस हो गया नीचे की हड्डी में, यानी अंदर के तरफ का जो हिस्सा है ऊपर वाली हड्डी में पैलेटल बोलते हैं और नीचे वाली हड्डी के अंदर लिंगुअल बोलते हैं। फिर आता है ऑक्लूजल और इंसाइजल। ऑक्लूजल का मतलब हो गया पीछे वाले जो दांत है, पीछे यानी पोस्टीरियर दांत, पोस्टीरियर दांत मतलब इन सारे दांतों की बात कर रहा हूँ, आगे के तीन को छोड़कर। जो ये ऊपर वाला हिस्सा जो ये ब्लैक ब्लैक दिख रहा है आपको, ये ये डिजाइन से जो दिख रहे हैं, इन सारे सरफेस को हम ऑक्लूजल सरफेस कहते हैं। ऐसे ही अगर नीचे की हड्डी की बात करूं तो ये जो आगे के दांत हैं, ये आगे के तीन दांत हैं, जो इनकी टिप दिख रही है आपको, इनको हम इंसाइजल भी बोलते हैं। यानी अगर पीछे का दांत है और ऊपर के सरफेस को जो ये दिख रहा है जहाँ पे खाना खाते हैं जिस सरफेस से, उसको हम ऑक्लूजल कहते हैं, और आगे का दांत है जिस सरफेस से हम किसी चीज़ को काटते हैं उसको हम इंसाइजल कहते हैं। अब जितनी ये टर्म्स आपने पढ़ी, इन टर्म्स को अगर हम दो टर्म्स को इकट्ठा मिला दें तो एक नई टर्म बनती है, जैसे कि मीजियो ऑक्लूजल, यानी हम किसी के Mesial हिस्से के और ऑक्लूजल हिस्से की बात कर रहे हैं। मान लेते हैं कि खासकर ये टर्म आती हैं जब हम किसी दांत के अंदर कीड़ा लगा और उसकी फिलिंग की बात कर रहे हैं। मानते हैं कि हम इस वाले दांत की बात कर रहे हैं, मीजियो ऑक्लूजल। अब Mesial मतलब आगे वाला हिस्सा, मानो इस दांत की बात कर रहे हैं तो ये वाला जो हिस्सा है ये Mesial हो गया। ऑक्लूजल यानी ऊपर वाला हिस्सा, ये जहाँ पे जिस हिस्से से हम खाना खाते हैं। अगर मानो इस तरीके से किसी दांत में कीड़ा लगा हुआ है तो हम कहेंगे मीजियो ऑक्लूजल कैविटी। ऐसे ही मान लेते हैं इस दांत की बात करते हैं, सातवें नंबर के दांत की, और इसमें डिस्टो ऑक्लूजल माने डिस्टल यानी पिछला हिस्सा, इस दांत का पीछे वाला हिस्सा कौन सा, ये वाला, ऑक्लूजल मतलब ऊपर वाला, तो यानी अगर इस तरीके की कोई कैविटी लगी हुई है तो डिस्टो ऑक्लूजल।
अब आ जाते हैं मीजियो डिस्टो ऑक्लूजल, यानी तीन हिस्सों में कैविटी लगे, तीन तीन सरफेस के ऊपर कैविटी लगी, यानी मीजियल आगे वाला हिस्सा, डिस्टो यानी पीछे वाला हिस्सा, ऑक्लूजल यानी ऊपर वाला हिस्सा। अगर मान लेते हैं हम इस वाले दांत की बात करते हैं तो मीजियल हिस्सा में कैविटी लगी हुई है, डिस्टल में लगी हुई है और ऊपर में लगी हुई है, तो ये सारा दांत खाली है ऐसे बीचों बीच से, तो यानी मीजियो डिस्टो ऑक्लूजन। अब एक ये दांत है, वैसे ही रिवाइज करने के लिए मैंने ये डायग्राम रख रखे हुए हैं, तो अगर हम देख लेते हैं, अब ये दांत देख के शायद अभी आप ना पहचान पाओ, तो ये वाला जो दांत है ये बिल्कुल आगे का ऊपर की हड्डी का फ्रंट दांत है, जिसको हम सेंट्रल इंसाइजर बोलेंगे। अब देखते हैं इस व्यू में हमें कौन कौन से चीज़ें दिख रही हैं। जहाँ से ये खाना कहाँ से काटेगा, ये यहाँ से काटेगा, तो ये इसका नाम हो गया इंसाइजल। इसी के बिल्कुल अपोजिट जहाँ पे जड़ खत्म हो रही है उसको कहेंगे अपाइकल। एक तरफ आगे का हिस्सा होगा, इसको हम कहेंगे Mesial, और इसी का पीछे वाला हिस्सा होगा Distal. ये चारों चीजें हमें इस डायग्राम के अंदर दिख रही हैं। एक चीज आप और इसके अंदर याद कर सकते हैं, सर्वाइकल। ये जहाँ पे जड़ें खत्म हो रही हैं, जहाँ पे जड़ चालू हो रही है और जहाँ पे क्राउन चालू खत्म हो रहा है, उसको हम कहते हैं सर्वाइकल। अब आते हैं पीछे का दांत है, ऊपर का दांत है, क्योंकि इसमें तीन रूट्स दिख रही हैं, आपको आगे चल के पता लगने लग जाएगा कि कौन सा दांत है। तो इसमें देखते हैं कि क्या क्या पता लग रहा है हमको। तो जहाँ पे ये खाना खाते हैं इस वाले सरफेस को ऑक्लूजल, उसके बिल्कुल अपोजिट सरफेस को अपाइकल, एक तरफ के सरफेस को जहाँ पे आगे वाला सरफेस है उसको कहेंगे Mesial, और पीछे वाले सरफेस को Distal, और जहाँ पे क्राउन खत्म हो रहा है और जड़ चालू हो रही है उसको कहेंगे सर्वाइकल। आर सी टी करते वक्त हम कई बार शॉर्ट फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं, जैसे buccal, mesial, M B mesiobuccal, D B distobuccal, palatal, इस तरीके की वो इस टर्म्स को हम इस्तेमाल करते हैं। और कई बार असिस्टेंट को कहा जाता है एम बी की वर्किंग लेंथ लिख लो, जैसे एम बी बीस एम एम, डी बी दस एम एम, इस तरीके की हम चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं ताकि आपको वो चीज़ें समझ आ सके वो क्या क्या बारे में बात कर रहे हैं। तो मैं इस डायग्राम में उस चीज़ के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये दो डायग्राम हैं, ये दोनों मोलर्स के डायग्राम हैं। अब यहाँ पे लिखा हुआ है M B, D B, D, D L, M L. M B का यानी Mesial, मीजियो, और बी का मतलब बक्कल, डी का मतलब डिस्टो, बी का मतलब बक्कल, डी का मतलब Distal, डी एल है तो disto lingual, M M L का मतलब मीजियो लिंगुअल, ऐसे ही distal, mesiolingual, mesial, middle mesial, mesiobuccal, buccal, distal, lingual, ये इस तरीके से हम शॉर्ट फॉर्म के अंदर इनको लिखते हैं।
अब जो ये डायग्राम दिखा रखा है वो किस चीज़ का है, मान लेते हैं कि ये कैनाल है। कैनाल का मतलब जड़ें जहाँ पे दांत के अंदर आर सी टी करते वक्त जो हम जिनको ढूंढते हैं, और वो इस तरफ है, मतलब मतलब कि ये Mesial की तरफ भी है और बक्कल तरफ भी है, तो इस दोनों को मिला के नाम दे दिया मीजियो बक्कल एम बी। ये वाली जो कैनाल है ये Mesial तरफ है और लिंगुअल तरफ है, तो इसको क्या नाम दे दिया, एम एल, मीजियो लिंगुअल। ये कौन सी है, Distal और लिंगुअल की तरफ है तो डी डी एल, और ये Distal की तरफ है और बक्कल की तरफ है डी बी। अब इसमें इस डायग्राम में क्या अलग है, यहाँ पे सिर्फ एक ही कैनाल है, एक ही जड़ दिख रही है, तो और वो ना बक्कल है ना लिंगुअल है, तो हम इसको कहेंगे डिस, खाली Distal ही बोलेंगे, डी। दोस्तों मुझे लगता है कि आपको इससे कुछ टर्म्स को समझने में आसानी हुई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.